Hello traders, welcome to my channel. My name is Abhay Patil, back with the new important analysis and psychological video. देखो, एग्जिट पोल के आने के बाद एग्जिट पोल पे वन साइडेड बीजेपी ने बहुमत के साथ नंबर्स दिखाए, तो कहीं ना कहीं लोगों में ये इमोशंस आया या बेसिकली रिजल्ट हमें पता चल गया कि बीजेपी ही जीतने वाली है, जिस वजह से आज निफ्टी 600 पॉइंट्स की गैप अप ओपनिंग की है। एंड अगर आ, कुछ ऑब्जर्वेशंस थे मैं आपको चार्ट में दिखाऊंगा, बट गैप अप ओपनिंग होते से अब देखो सबसे ख़राब पार्ट ये है कि हमें अगर रिजल्ट भी पता है लेकिन मार्केट रातों रात इतना बड़ा गैप अप खुलता है कि इंट्राडे में हमें ट्रेड करने के लिए कुछ बचा ही नहीं, पूरा मार्केट साइडवेज हो गया, रेंज बाउंड हो गया, प्रीमियम्स काफ़ी महंगे थे। एंड ऑल्सो एक और ऑब्जर्वेशन हमें देखने मिला, 600 पॉइंट्स के गैप अप के बाद भी प्रीमियम्स में अब देखो इतना परसेंटेज रिटर्न्स नहीं मिला, 600 पॉइंट्स इन निफ्टी स्पॉट, लेकिन प्रीमियम कहीं ना कहीं हमें कुछ समथिंग अराउंड 80% का रिटर्न प्रीमियम्स दे रहे थे, जो कि हमें नॉर्मली नॉर्मल डे पे लाइक हम जीरो जीरो करते तो पाँच मिनट के अंदर थ्री एक्स फोर एक्स मिल जाता है। सो, आपको इससे समझना चाहिए कि इतने महंगे प्रीमियम्स पे आप जब ऑप्शन बाइंग करते हो, मार्केट कितना भी रैली करे आपको ज़्यादा प्रॉफिट नहीं देगा। बट यही अगर आप पुट सेल करते तो 80% डाउन पुट के प्रीमियम्स गिरे, मतलब पुट सेल करते तो इतना ज़्यादा आपको प्रीमियम्स खाने मिलता। ग्रेट। तो आज का मार्केट जो था वो काफ़ी कंसोलिडेशन साइडवेज जाकर मार्केट ने क्लोजिंग दी है। कल के लिए क्या साइकोलॉजी आपकी रहनी चाहिए ये डिस्कस करते हैं। देखो, आपको ये समझना ज़रूरी है कि अब मार्केट में सबको पता चल चुका है कि कौन इलेक्शन जीतने वाला है, तो मार्केट ने वो न्यूज़ को ऑलरेडी एब्जॉर्ब करके आज ओपनिंग दे दी है। अब कल क्या होगा, कल रिजल्ट आएगा, अब कल एक्चुअल नंबर्स आएंगे, कल एक्चुअल नंबर्स आएंगे, यानी वॉलेटिलिटी तो रहने वाली है क्योंकि कहाँ कितने नंबर्स कम ज़्यादा नंबर्स आएंगे तो वॉलेटिलिटी तो रहेगी। बट जो विक्स है, विक्स कम्प्लीटली क्रैश हो चुकी है, because जो अनसर्टेनिटी थी मार्केट में कि कांग्रेस जीत सकती है, कांग्रेस के हाई वोट्स आ सकते हैं, वो अनसर्टेनिटी ख़त्म हो चुकी है। एंड एक जो बीजेपी जीत रही है इसका एक कॉन्फिडेंस मार्केट में आ चुका है। सो जो विक्स है यानी वॉलेटिलिटी इंडेक्स, यानी जो फियर मार्केट में फियर था वो कम कम हो चुका है या वो ख़त्म ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, जिस वजह से मार्केट में जो प्रीमियम्स है वो बहुत फास्ट गिरना शुरू करेंगे। सो, मेरे लिए जो कल के लिए इम्पोर्टेंट स्ट्रैटेजी रहेगी वो रहेगी फिन निफ्टी में सेकेंड हाफ, जब रिजल्ट्स आएंगे, नंबर्स पूरी तरीके से मार्केट में बाहर आएंगे और प्रीमियम्स क्रैश होना शुरू करेंगे, first half option seller profit कर सकता है by selling call, by selling put options, और अगर मार्केट ऊपर रैली कर रहा है एंड सेकेंड हाफ में बायर्स को इंटरेस्ट दिखाना है because fin Nifty का एक्सपायरी है पहले तो, सेकंड न्यूज़ पूरी नंबर्स बाहर आ चुके होंगे तो प्रीमियम्स क्रैश होना चालू हो जाएंगे, वॉलेटिलिटी मार्केट में आ जाएगी, तब ऑप्शन बायर को कोई मौका मिल सकता है। अगर हम ये बात करें कि साइकोलॉजी क्या होनी चाहिए, मैं आपको सिंपल साइकोलॉजी बताता हूँ कि मार्केट में कल सिर्फ थोड़े पैसे लेकर आना। अब एक रीज़न बताता हूँ, अगर आप जेब में एक लाख रुपए लेकर ऐसी जगह जाते हो जहाँ पे आपको पता है चोरी हो सकती है एंड आप रात के टाइम निकलते हो, क्या हो सकता है? आपके पास जितना पैसा है सारा चोरी हो सकता है, राइट। लेकिन अगर मैं आपको बोलूँ कि आप एक काम करो, जेब में सिर्फ चार पाँच हज़ार रुपये रखो जितने आपकी ज़रूरत है, और जो आपकी जेब से चोरी होने पर भी आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, बड़ा नुकसान ना हो, तो आप बाहर जाओगे एंड कैसी भी जगह जाओगे, अगर आपकी जेब से चोरी हो भी गया तो उतना ही चोरी होने वाला है जितना आपकी जेब में था। लेकिन आपके घर पे बाकी तो पैसे नाइन्टी फाइव थाउजेंड तो बचे थे, तो यही कल मार्केट में होने वाला है। अगर आप जेब में एक लाख रुपए लेकर आओ, आओगे, यानी फंड्स एक लाख लेकर आओगे एंड मार्केट की वॉलेटिलिटी देखोगे, तो आपके अंदर जो फोमो होने वाला है, जो मोमेंटम मिस होने की वजह से इमोशंस आने वाले हैं, जो रैंडमनेस होने वाली है, जो एक्सपेक्टेशंस में भी कल आपको बहुत कुछ एक्सपेक्टेशंस हो, लेकिन प्रीमियम्स बहुत अजीब बिहेव करें। इन द एंड आप अपने को अगर आप ऑप्शंस ट्रेड कर रहे हो तो प्रॉफिट प्रीमियम्स पे होने वाला है, लेकिन प्रीमियम्स एकदम वियर्ड बिहेव करे, प्रीमियम्स मार्केट ऊपर जा रहे हैं लेकिन प्रीमियम्स नीचे जा रहे हैं, दैट इज़ पॉसिबल. तो आपको ये एडजस्ट नहीं होगा और आप रैंडम चीज़ करोगे because this is something which is happening once in five years, election के रिजल्ट्स, एंड आप सभी के लिए ये पहला ऐसा दिन है, तो वाई नॉट एंजॉय दिस. आप नॉर्मली नॉर्मल डे पे एवरी डे ट्रेड करके बहुत बड़ा प्रॉफिट कर सकते हो। ट्रस्ट मी, ऐसा कुछ दिन नहीं है कि कल हंड्रेड एक्स होगा या टेन एक्स होगा। ये तो नॉर्मली टेन एक्स हम normal day fin Nifty, mid cap, Sensex में करते ही है। कल क्या हो सकता है, या तो टू एक्स हो जाएगा या तो थ्री एक्स हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा यही होने वाला है। या बड़ी बड़ी कैंडल्स बनेंगी एक मिनट पे, दूसरे मिनट पे कैंडल गिरेगी। बट इस रैंडमनेस की वजह से आप अपना अकाउंट ब्लो मत करो। देखो, एक होता है फन, एक होता है you know practical thinking या you know reality. तो फन के लिए, ये एक्सपीरियंस लेने के लिए आप कुछ फंड्स रख सकते हो, स्कैल्पिंग कर सकते हो। इन द एंड उतना ही जाने वाला है जितना आप स्टॉप लॉस लगाओगे। स्टॉप लॉस लगाओ, एंट्री करो, स्टॉप लॉस लगाओ, दैट्स इट. अगर ट्रेड मूव कर दिया, स्कैल्प कर दिया, आपको प्रॉफिट मिल गया। एंड अगर नहीं करता है तो it's, it's a no big deal, क्योंकि आप अपना फंड सेफ रख रहे हो बाहर। अब कल जो मार्केट है क्या मूव कर सकता है, तो थोड़ा चार्ट पे लेवल्स, टेक्निकल लेवल्स देखते हैं।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे जाओगे आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिलेगी, जहाँ पे हम डेली न्यूज़, मार्केट Analysis और बहुत कुछ पोस्ट करते हैं। हम जब भी लाइव आते हैं लाइव मार्केट का अपडेट पोस्ट करते हैं। ये काफ़ी ज़रूरी है आपको ज्वाइन करना, बिकॉज इस साल इतने सारे मार्केट में चीज़ें हो रही है, न्यूज़ आ रही है, एंड अगर आप सारे जगहों पे ट्रैक रखते हो, अगर आप सारी जगह क्रिप्टो, फॉरेक्स, इंडियन मार्केट, सारी जगह की न्यूज़ आपको एक जगह मिल रही है ओनली ऑन टेलीग्राम चैनल, तो मेक श्योर करना गाइस, डोंट मिस इट। एक बटन दबा के ज्वाइन करने में ज़्यादा टाइम या मेहनत नहीं लगती, पॉज करके ज्वाइन कर लो। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो, अगर हम निफ्टी और फिन निफ्टी, ये दो चीज़ें, या bank nifty भी आप देख सकते हो। मेन रहेगा fin Nifty as a option buyer. Reason मैं बताता हूँ। देखो कल है इसकी एक्सपायरी, मतलब इसके जो भी अभी प्रीमियम्स है कल एटीएम ओटीएम को कल ज़ीरो होना ही है। सो, इसका मतलब सबसे ज़्यादा ऑप्शन सेलर्स यहाँ पे अटैक करने की कोशिश करेंगे, बिकॉज एक्सपायरी है, वो ट्राई करेंगे कि यहाँ पे जो ट्रेड से ज़ीरो हो जाए। एंड इसका मतलब यहाँ पे हमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा है, बिकॉज जहाँ पे ज़्यादा ऑप्शन सेलर्स होंगे वहाँ पे सबसे ज़्यादा यू नो शॉर्ट कवरिंग या लॉन्ग अनवाइंडिंग ऐसा मूव आ सकता है, या ऐसे प्रीमियम वहाँ पे सबसे ज़्यादा स्पाइक हो सकते हैं। इफ़ यू सी अभी के टाइम पे सबसे हाईएस्ट अगर ओपन इंटरेस्ट है, तो अगर आप पूरा चार्ट जाकर देखोगे, ओपन इंटरेस्ट देखोगे फिन निफ्टी है कॉल ऑप्शंस का, तो आपको सबसे हाईएस्ट यहाँ पे दिखेगा बाईस हज़ार पाँच सौ पे, जहाँ पे ऑलमोस्ट ये दस लाख दस लाख पोजीशंस यहाँ पे ओपन है कॉल राइटिंग के लिए। एंड अगर आप पुट राइटिंग की तरफ देखोगे तो highest put writers are on three point five nine lakh, three point five nine lakh, sorry eight point two three lakh है, टू अगेन twenty two thousand five hundred के लेवल पे। तो कहीं ना कहीं call writers and put writers सब लोग एक ही लेवल पे लड़ रहे हैं, वो है बाईस हज़ार पाँच सौ। सो मार्केट जिस तरफ मतलब, और एंड ऑलमोस्ट ये इक्वल है। अगर आप ऑप्शन चेन पे ओपन इंटरेस्ट देखोगे, लोगों की जो व्यू है आठ लाख यहाँ पे और दस लाख यहाँ पे, मतलब ऑलमोस्ट न्यूट्रल पोजीशन है। मतलब आधे लोग सोच रहे हैं कि ये जो पोजीशन है मार्केट क्लोज होने के बाद है, तो आधे लोग ये सोच रहे हैं कि मार्केट जो है कल गैप डाउन खुल सकता है और बाईस पाँच सौ के नीचे ये पूरा प्रॉफिट मिलेगा। अब ऑप्शन सेलर्स आज रिस्क भी ज़्यादा क्यों ले रहे हैं, क्योंकि प्रीमियम्स काफ़ी महंगे हैं, दो सौ रुपये के प्रीमियम्स है, कॉल राइटिंग में चार सौ रुपये के प्रीमियम्स है, तो पैसा बहुत ज़्यादा है, प्रॉफिट बनाने का बहुत बड़ा स्कोप है, क्योंकि कल इनको जाके ज़ीरो होना है, अगर ये at the money out of the money होते हैं तो ऑप्शन सेलर ज़्यादा रिस्क लेंगे। लेकिन हमें कब ट्रेड करना है, अब कल देखो, कल गैप अप खुले गैप डाउन खुले, हमें फर्स्ट हाफ में कुछ भी नहीं करना, फर्स्ट हाफ हमें ऑब्जर्व करना है, हमें इलेक्शंस के you know results के नंबर्स बाहर आने का वेट करना है। देखो ऑलरेडी विक्स जो है ड्रॉप होते हुए जा रहा है। अगर हम इंडिया का विक्स देखेंगे, यहाँ पर अगर इंडिया विक्स देखेंगे तो आप सिग्निफिकेंटली ऑब्जर्व करना, इंडिया विक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है, फिफ्टीन परसेंट का ड्रॉप डाउन है। एंड अगर आप प्रीमियम्स की भी बात करोगे तो प्रीमियम्स पुट के अगर प्रीमियम्स बात करोगे 21,700 जो कल मार्केट जहाँ पे चल रहा था, तो ये देखो कितना ज़्यादा ये गिर चुका है। मतलब कल के क्लोजिंग से ये ऑलमोस्ट 80% डाउन जा चुके हैं। सो कहीं ना कहीं मार्केट में जो फियर था, जो अनसर्टेनिटी थी, वो जा चुकी है एंड प्रीमियम्स अभी मेल्ट डाउन होना शुरू हो चुके हैं। अब यानी सिंपली ऑप्शन सेलर्स मज़े ले रहे हैं, ऑप्शन सेलर्स प्रॉफिट ले रहे हैं and option sellers first half तक प्रॉफिट लेंगे एंड हो सकता है सेकेंड हाफ पे भी ले अगर मार्केट you know doji या ऐसा कुछ बना दे। हमें कब ऑप्शन बायर को कब ध्यान देना है, ऑप्शन बायर को कब ध्यान देना है, सेकेंड हाफ। तो सेकेंड हाफ में क्या होगा, जो भी रिजल्ट आएगा, जो भी न्यूज़ ऑलरेडी कंज्यूम हो चुकी है, थोड़ा बहुत मार्केट ऊपर जाएगा। ऐसा मे, मेरा फीलिंग है, मेरा व्यू क्या है कि थोड़ा बहुत कल मार्केट और ऊपर जाएगा, स्लोली बिल्डअप होना शुरू होगा, पुट राइटर्स को अच्छा प्रॉफिट होगा एंड then हो सकता है कि मार्केट में एकदम से प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, क्योंकि न्यूज़ सबको पता है, सबको पता है बीजेपी जीतने वाली है, बस मैटर है कितने नंबर से जीतेगी। फर्स्ट हाफ में धीरे धीरे जैसे ही नंबर आना चालू हो जाएगा, रिजल्ट आना चालू हो जाएगा, हो सकता है डंप आ जाए और एक प्रॉफिट बुकिंग आ जाए। That is my view. And फिर ज़ीरो हीरो हम पुट की तरफ ओटीएम, पुट के ओटीएम लेकर ज़ीरो हीरो उस तरफ प्लान कर सकते हैं फिर निफ्टी में, क्योंकि उसकी एक्सपायरी है, प्रीमियम सस्ते हो जाएंगे, मार्केट में सारे पुट राइटर्स बैठे होंगे एंड अनवाइंडिंग जो है ये मार्केट में हो सकती है। That is my view. अब ये पूरा कंडीशंस क्या, इसके लिए क्या कंडीशंस रहेंगे, मार्केट को या तो गैप अप खुलना पड़ेगा, स्लो बाइंग की तरफ जाना पड़ेगा एंड सेकेंड हाफ में जैसे ही रिजल्ट आ जाए, नंबर्स आ जाए, एक क्विक डंप आना पड़ेगा। That is the perfect case scenario for zero hero in put side. क्योंकि उससे देखो, अगर आप कॉल की तरफ सोचोगे तो आप इमेजिन करो मार्केट ऑलरेडी आज इतने बड़ा गैप अप खुल चुका है कि ऑलरेडी कॉल के प्रीमियम काफ़ी महंगे हो चुके हैं, कॉल के प्रीमियम्स काफ़ी महंगे हो चुके हैं। आज भी पूरे दिन मार्केट ने एक छोटा सा पुल बैक देके रैली देता गया, तो कॉल की तरफ ज़्यादा मज़ा नहीं है। एंड ऑल्सो you know कि पुट की तरफ हमेशा पैनिक सेलिंग होती है, मतलब मार्केट हमेशा पैनिक में गिरता है। तो जिस तरीके से पुट के प्रीमियम स्पाइक होंगे उस तरीके से कॉल के प्रीमियम स्पाइक नहीं होंगे। तो अगर मार्केट कॉल की तरफ जाता है तो I am not interested as option buyer. अगर पुट की तरफ जाता है तो ही मैं एज ऑप्शन बायर वहाँ पे ज़ीरो हीरो लेने की कोशिश करूँगा, वरना मैं मार्केट को कल अवॉइड करना प्रेफर करूँगा, या मे बी मैं छोटे मोटे स्कैल्प लूँगा with not much risk. So that is my game plan for tomorrow. The best money you can make is on put side. अगर मार्केट फर्स्ट हाफ ऊपर जाता है, एक पुट राइटर्स को और बिल्ड करता है और बुलाता है और बुलाता है एंड फिर एक डंप हो, डंप हो जाता है। सो अगर थोड़ा बहुत, क्योंकि क्या होगा, गैप अप भी खुला, अगर कल गैप अप खुलने के भी चांसेस है, गैप अप भी खुला, कॉल के प्रीमियम और महंगे और महंगे होते जाएंगे एंड uh, उस टाइम एकदम पुट राइटर्स uh, जो है और बढ़ते जाएंगे और बढ़ते जाएंगे, इतने ज़्यादा पुट राइटर्स मार्केट में हो जाएंगे कि जैसे एक ट्रेंड लाइन ब्रेक करके एक सेलिंग का मोमेंटम बिल्ड हो जाए, जो पुट के प्रीमियम है ऐसा स्पाइक देना चालू करेंगे। So that will be the best case scenario for tomorrow. Guys make sure करो अगेन टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना एंड कल के लिए एक रिलायबल ब्रोकर अगर आप ढूंढ रहे हो that is one and only Dhan. तो अभी से धन पे अकाउंट ओपन करके प्रोसेस कर देना एंड कल धन पे ट्रेड करना because that will be the most reliable broker. Also if you want to learn more about stock market trading, options, futures, forex, तो मेक श्योर करना you check our courses. Link is in description. That's it guys, thank you so much. See you tomorrow morning live Election Day, 4th of June, biggest day in stock market history. See.